Hello and welcome to Daily Affairs. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Ganga River के बारे में और ये वीडियो पार्ट वन होगा और और भी मैं पार्ट लाऊंगा जिसमें मैं Ganga River और उसके ट्रिब्यूटरीज, उसमें कौन से डैम बने हैं, उसके ट्रिब्यूटरी में मैं एक एक वीडियो में एक एक ट्रिब्यूटरी कवर करूंगा। तो बहुत ही अच्छी तरीके से मैं Ganga river system कवर करूंगा। और इससे पहले हम लोग ने कवर किया था Indus रिवर सिस्टम, उसके ट्रिब्यूटरीज, उस पर कौन से डैम बने हैं। तो आप लोग इस Channel को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिसके वजह जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Ganga river system. तो इस Ganga river system में हम लोग कवर करेंगे सबसे पहले इंट्रोडक्शन, फिर हिस्ट्री, फिर इसकी ओरिजिन कहाँ से हुई है, फिर इसके कोर्स, तो मतलब ये कहाँ कहाँ से गुजरती है। तो उससे पहले मैं आप लोग के लिए क्वेश्चन लाया हूँ। वो क्वेश्चन है, which of the following Ganga tributary originate from the Amarkantak plateau. कौन सी नदी है जो Ganga की ट्रिब्यूटरी है और वो अमरकंटक प्लेट्यू से निकलती है? तो ये देखिए आपके ऑप्शन है, आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए और हो सके तो गूगल का यूज़ ना करिए, अपने से ये आंसर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Ganga is a trans boundary river. तो मैंने कि बताया था ट्रांस बाउंड्री मतलब क्या होता है, वो River जो कि किसी भी पॉलिटिकल मैप को क्रॉस करे, मतलब या फिर वो एक स्टेट या फिर कोई इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस करे। तो Ganga ऑब्वियसली बहुत सारे स्टेट को क्रॉस करती है, इसीलिए ये एक ट्रांस बाउंड्री River है। और ये फ्लो करती है दो कंट्री में, एक है इंडिया और बांग्लादेश। और इसकी लंबाई कितनी है, 2525। आप इसे ऐसे भी याद रख सकते हैं, 25-25 किलोमीटर। ये River ओरिजिनेट करती है वेस्टर्न हिमालय, जो कि Uttarakhand डिस्ट्रिक्ट में है। तो फिर ये साउथ में फ्लो करने के बाद फिर ये गंगेटिक प्लेन से होते हुए फिर बे ऑफ बंगाल में जाके लास्ट में मिल जाती है। और ये Ganga नदी दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी डिस्चार्ज वाली नदी है। मतलब अगर हम डिस्चार्ज के मुकाबले बात करें तो ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी नदी है। तो अगर हम Ganga River की बात करें तो Ganga River एक बहुत ही इंपॉर्टेंट River है हिंदू हिंदुइज़्म में, और हिंदुइज़्म में लोग इसे एक देवी के रूप में देखते हैं। आप लोगों को पता ही होगा कि हर हिंदू फैमिली में Ganga पानी से ही पूजा किया जाता है और Ganga पानी को इतना पवित्र माना जाता है कि अगर हम इसे पिए तो हम हर पाप से धुल जाएंगे। तो ये बहुत सारी जगह से गुजरती है, जैसे कि पाटलिपुत्र, कन्नौज, काशी, पटना, मुर्शिदाबाद, फिर कोलकाता। और ये एक नदी से मिलती है जिसका नाम है अलकनंदा। कहाँ पे मिलती है ये? देवप्रयाग में ये भागीरथी से मिलती है। उसके बाद इसे क्या कहा जाता है? Ganga कहा जाता है। तो Ganga दो River से मिलने से, के River से मिलने से बनती है, एक है अलकनंदा और एक है भागीरथी। तो अगर हम अलकनंदा की बात करें तो अलकनंदा एक सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है जो कि बद्रीनाथ के थोड़ा ऊपर स्थित है और ये दो River से मिलके बनती है। एक का नाम है धौली Ganga और दूसरा का नाम है विष्णु Ganga, और वो दोनों कहाँ मिलती है? विष्णु प्रयाग में। बहुत इंपॉर्टेंट है, धौली Ganga और विष्णु Ganga कहाँ मिलती है? विष्णु प्रयाग में। तो अगर हम इसकी ओरिजिन की बात करें तो ये ओरिजिनेट करती है हिमालयन माउंटेन में एक जगह है जिसका नाम है Gomukh, जो कि एक टर्मिनल है Gangotri glacier की, वहाँ से ये निकलती है। और ये जब बर्फ़ जब पिघलती है वहाँ पे तो ये भागीरथी River के फॉर्म में वहाँ से निकलती है और ये फिर Uttarakhand के देवप्रयाग में आके अलकनंदा से मिलती है। ठीक है, तो मैंने पहले बताया आप लोगों को। तो यहाँ देखिए, देखिए यहाँ से Ganga निकलती है, ये यहाँ से Ganga निकली, फिर ये Uttarakhand को पूरा कवर करती है, फिर बिहार से होते हुए, फिर कुछ पार्ट ये झारखंड में भी बहती है, फिर वेस्ट बंगाल से होते हुए बांग्लादेश से बे ऑफ बंगाल चल जाती है। तो ये देखिए आप देख पा रहे हैं, ये है, ये है अलकनंदा और ये है भागीरथी, ये दोनों मिलके क्या बनाती है? Ganga River. तो अगर हम Ganga River की कोर्स की बात करें तो ये दो सौ सत्तावन किलोमीटर बहने के बाद ये हिमालय वैली से बाहर निकलती है। कौन से जगह में? ऋषिकेश से। तो ऋषिकेश से ये माउंटेन से बाहर निकलती है और फिर ये Ganga प्लेन्स में एंटर करती है। कहाँ पे? हरिद्वार में। तो हरिद्वार में ये Ganga प्लेन्स में एंटर करती है। उसके बाद एक डैम की मदद से इसके पानी को Ganga कैनाल में भेज दिया जाता है। तो वो इरिगेट करती है किसको? एक रीजन है उत्तर प्रदेश में जिसका नाम है डोआब, तो उसे ये इरिगेट करती है। तो फिर वो नीचे साउथ में बहते हुए नॉर्दर्न प्लेन्स को पूरा पानी प्रोवाइड करती है। इसी से बहुत ज़्यादा खेती होती है वहाँ पे, इसीलिए उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड है। इस Ganga नदी के कारण वहाँ जो अलुवियल डिपॉजिट होता है वहाँ। तो दो इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं जो कि फर्रुखाबाद और कानपुर, जो कि राम Ganga, जो कि Ganga किनारे स्थित है और ये ज्वाइन करती है राम Ganga को। ठीक है, Ganga River की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है यमुना River, जो कि उससे मिलती है एक बहुत ही फेमस जगह में जिसका नाम है प्रयागराज, जिससे कि जिससे कि हम पहले इलाहाबाद के नाम से भी जानते थे। और यमुना River की लंबाई कितनी है? एक हज़ार एक सौ चौवालीस किलोमीटर। फिर ये जब ईस्ट में बहती है तो वो मीट करती है एक River जिसका नाम है तमसा River, और इसे हम लोग टॉन्स River के नाम के भी से भी जानते हैं। और इसकी लंबाई है 400 किलोमीटर और ये कैमूर रेंज से निकलती है। फिर जब वो तमसा River जब से मीट करती है उसके बाद ये नेक्स्ट River, इसकी जो ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है गोमती River, जो कि जिसकी लंबाई है 625 किलोमीटर और वो साउथ ऑफ द हिमालय से इससे इसमें मीट करती है। तो जब फिर ये आगे बढ़ती है Ganga River, तो ये फिर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट River जिसका नाम है घाघरा River, इससे मीट करती है और इसकी लंबाई कितना कितनी है? एक हज़ार एक सौ छप्पन किलोमीटर और ये तिब्बत से बह के Ganga में आके मिलती है। इस River को हम लोग और एक नाम से जानते हैं करनाली River. ये और ये Ganga की दूसरी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में Ganga की दूसरी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी, आपके ऑप्शन में घाघरा River रहेगा या करनाली River रहेगा, तो आपको इसको दोनों में से कोई एक ऑप्शन में रहेगा तो आपको सही करना है। घाघरा नदी के मिलने के बाद फिर ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट River जो कि साउथ से आती है जिसका नाम है सोन River, जिसकी लंबाई है सात सौ चौरासी किलोमीटर, तो इससे वो मिलती है और फिर ये आगे बढ़ने के बाद गंडक नदी से मिल जाती है और इसकी लंबाई कितनी है? सात सौ उनतीस किलोमीटर। उसके बाद एक बहुत ही इम्पोर्टेंट River जो कि बिहार का शोक भी कहा जाता है, इसे कोसी River से ये मिलती है, जो कि नॉर्थ ऑफ द नेपाल से आ, आके गुजरती है। इस पे बहुत सारे डैम भी बने हैं, तो आप लोगों को पता होगा कि नेपाल के साथ हमारा बहुत सारा डिस्प्यूट है इसके वाटर को लेके कोसी River River पे, और बहुत सारे डैम के साथ भी हम लोग का डिस्प्यूट है नेपाल के साथ ये कोसी River पे। तो कोसी River क्या है? Third largest tributary of Ganga, सबसे बड़ी यमुना, दूसरी घाघरा और जिसको हम लोग करनाली के नाम से भी जानते हैं। और कोसी मर्ज करती है Ganga पे एक जगह है जिसका नाम है क्रू कुरसेला, कुरसेला जो कि बिहार में है, वहाँ पे कोसी River मिलती है Ganga के साथ। बिहार के बहुत सारे शहर इसके किनारे बसे हैं, जैसे कि गाज़ियापुर, आरा, छपरा, हाजीपुर, मोकामा, मुंगेर और बंगाल में जैसे फरक्का, मालदा इसके किनारे है। तो जब यह भागलपुर में जाती है बहती है तब ये दो पार्ट में बह जाती है। एक चल जाती है साउथ में जो कि बंगाल में एंटर करती है, एक चल जाती है साउथ ईस्ट में जो कि बांग्लादेश चल जाती है। तो साउथ में ये फरक्का बैरेज आपने नाम सुना होगा बंगाल में, तो इस पर ये यहाँ से गुजरती है और ये फिर बन जाती है कौन सी River, Hoggly river. आप लोगों को पता है Hoggly river कहाँ है, बंगाल में है। तो ये Hoggly river में जाके मिल जाती है। और इसकी जो मेन ब्रांच जो कि साउथ ईस्ट में जाती है और ये बांग्लादेश में घुसती है, तो इसका नाम वहाँ चेंज हो जाता है। तो बांग्लादेश में इसे हम लोग Padma नाम से जानते हैं। कौन सा नाम से? Padma नाम से जानते हैं, जो कि ज्वाइन करती है जमुना River. तो जमुना River किसे कहा जाता है? भारत में इसे जमुना River को Brahmaputra River कहा जाता है, ठीक है। और बांग्लादेश में इसे जमुना River. Ganga को Padma कहा जाता है और जमुना को जम Brahmaputra को जमुना कहा जाता है। तो ये जब और आगे बढ़ती है तो फिर ये Meghna River, एक बांग्लादेश में एक River है, उससे वो मिलती है और लास्ट में जाके ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। यहाँ देखिए बहुत ही अच्छा मैप है जिसमें आप लोग को सारे ट्रिब्यूटरीज दिख जाएंगे Ganga के। तो यहाँ से ये निकल रही है, यहाँ से ये निकल रही है, तो फिर ये यहाँ से बहती है, फिर ये बंग उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार, फिर ये बांग्लादेश में जाके मिल जाती है। तो यहाँ देखिए इसकी ट्रिब्यूटरीज है चम्बेतवा, फिर सोन River, फिर गोमती, फिर गंडक, कोसी। यहाँ देखिए इसका नाम हो गया Padma और यहाँ जमुना नहीं लिखा है, देखिए यहाँ पे है जमुना, जमुना River इसकी जो Brahmaputra ही जमुना बन जाती है और अंत में ये आगे Meghna से मिल जाती है और लास्ट में इसका माउथ कहाँ पे है, बे ऑफ बंगाल में। तो ये River एक बहुत ही बड़ी Delta बनाती है और ये दुनिया की सबसे बड़ी River delta है जो कि बे ऑफ बंगाल में बनती है और इसका नाम है Sunderban Delta. आपको पता ही होगा Sunderban Delta के बारे में जो कि वेस्ट बंगाल में है। वहाँ पे एक कौन सा स्पीसीज रहता है टाइगर का, रॉयल बंगाल टाइगर। तो इसे हम लोग Ganga Delta या फिर बंगाल Delta के नाम से भी जानते हैं। तो वो ये जगह दुनिया की सबसे फर्टाइल जगह में से एक है, क्योंकि यहाँ एक तरफ से Brahmaputra बहुत सारे फर्टाइल मिट्टी लेके आती है, इधर से Ganga लेके आती है। तो क्या होता है यहाँ, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल सॉइल होता है। तो इसे हम लोग ग्रीन Delta के नाम से भी जानते हैं। यहाँ देख पा रहे हैं आप लोग, देखिए Sunderban Delta, यहाँ से Ganga आ रही है, यहाँ देखिए इतनी बड़ी Delta बनाती है यहाँ पे Sunderban Delta. और यहाँ पे Sunderban Delta पे कौन से टाइप का फॉरेस्ट पाया जाता है, यहाँ पे मैंग्रोव टाइप का फॉरेस्ट पाया जाता है। मैंग्रोव टाइप मतलब यहाँ ज़्यादातर क्या होता है, कीचड़ होता है, कीचड़ टाइप की मिट्टी होती है।
Thank you. और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके, इस पर कौन कौन से इम्पोर्टेंट डैम्स बने हैं, इसके ट्रिब्यूटरीज को मैं एक एक वीडियो में आपके लिए लाऊंगा, छोटे छोटे वीडियो में लाऊंगा, बहुत ही अच्छी तरह से कवर करूंगा। और इसीलिए आप इस चैनल को लाइक करिए, subscribe करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहिए, मिलते रहे। Thank you.